हमारे मेन क्यारेक्टर के एक्सिडेंट हो जाने के पाथ उसे लगता है शायद उसकी गल्फिर्ण उस पर चीट कर रही है और उसे पानी के लिए उ कुछ भी कर सकता है अगर आपका वीडियो सकता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा अब बिना किसी दरीगे एक्सिडेंशन स्टार्ट करते है और हमारे मेन क्यारेक्टर एंजल को उसके पार्टनर रिकार्डों के साथ देख सकते है यह दोना एक पारमेडिक है जहाँ पर एक्सिडेंट हुआ होता है वहाँ पर पहुझकर उनके विक्टिम को हस्पिटन ले जाने के लिए हेल्प करते हैं यह काम करते वक्त एंजल का एक सिक्रेट है जिन भी लोगों क्यों हेल्प करता है अगर उनकी कोई वैल्यूबल चीज नीचे पड़ी होगी तो खुद के लिए रख लेता है आज रात भी उसने ऐसा ही किया इसके बाद उसके घर भर मुसकी गल्फरेंट देखते हैं आज रात उसके साथ इंटिमेट हुआ एक्च्वल में यह दोनों बेबी के लिए ट्राय कर रहे थे बहुत दिन हुए पर यह प्रेगनट हुए नहीं थे वाने को देने के लिए अपने पास रख ली और इस वास को एक गैंगस्टर को सेल कर देता है इस गैंगस्टर का मूवी में आगे रोल प्लेए होगा एक दिन जब एंगल घर पर आख सुदिमेट में पाद में दे दूँगी तो एंजल को लगा कि शायद वाने का कहा पर अफेर चल रहा है वाने को लग रहा था कि एंजल में शायद कुछ प्रॉलम है इसी वज़े से वो प्रेग्नन्ट हो नहीं पारे उसे होस्पिटल में जाकर चेक अप करवाने के लिए कहती है एंजल भी बहुत ही confident था कि उसमें कोई भी प्रॉलम नहीं है तो जाकर होस्पिटल में चेक करवा कर आता है वहापर उसे पता चला कि उसका sperm count बहुत ही कम है और इसी वज़े से वो फादर बन नहीं सकता वाने में कोई भी प्रॉलम नहीं था घर बनाने के बाद ये बात वो वाने को नहीं बताता उसे कहता है हमें सिर्फ ट्राइक करते रहना चाहिए आज रात भी वाने के साथ इंटिमेट होना चाहता था पर वाने को जरा study करना था तो इसी वज़े से लाइबरी जा रही थी शक में आकर एंजल ने वाने का फोन चेक किया तो एक लड़की का उसे मैसेज आया हुआ था यह लड़का जरा हैंसम था तो इस वज़े से जेलस हो जाता है नेकसिन में हम देखते हैं कि एंजल रिकार्डों के साथ अपने जॉब पर था वावर वह एक आत्मी को सेव करते हैं और जल्दी से जब होस्पिटल में लेकर जा रहे थे तो अचानक से उनका एक्सिडेंट हो जाता है इस एक्सिडेंट में रिकार्डों तो बज़ गया था उसे कुछ भी नहीं हुआ पर एंजल के पेर पर बहुत बड़ी चोट आई थी इस वज़े सो इसके लेक्स पैरलाइस्ट हो जाते हैं और वो चल फिर नहीं सकता तो इस वज़े से बहुत ज अच्छी तरीके से तैयर होकर लाइबरी जा रही हो क्या धुमारी और उसके बीच में कुछ चल रहा है वाने ने इस बात को इग्नोर कर दिया और वहां से चली एंजल का इस तरीके से उस पर शक्कर नए उसे अच्छा नहीं लगता अगली दिन एंजल ने कुछ रिसर्च की वह चाहता था कि हमेशा वाने का अता बता उसे मालूम हो फोन पर किसे बात करते कहां पर जाती है इस सब कुछ उसे पता चल सक्या इंडरनेट पर उसे एक एप के बारा में पता चला यह एप उसे वाने के मोबाईल पर और अपने लैप्टॉप में इंस्टाल करना था किसे वाने की लोकेशन वो किसे बात करते किसे चैट करते कैमेरा यह सब उसे एक्सेस हो सकता था एंजल आज कल थैरभी विगरा लेकर अपने लेक्ज को स्ट्रांग करने की कुशिश कर रहा था एक दिन एंजल से मिलने के लिए उसका पार्टनर रिकार्ड ओ आता है रिका तो मैं इस तरीके से उसे ट्रीट नहीं करना चाहिए था एंजल को वाने के मोबाइल में एब इंस्टॉल करने के लिए टाइम मिल सके तो उसे गहता है कि नीचे जाकर मेरे लिए प्लीज आइसक्रीम लेकर आओ वाने इस बात को मान लेती है और जब वो नीचे गे तो एंज एंजल को अपने लेक पर बहुत तकलीफ होती है उसी वक्त उसके नेबर कर डॉग बहुत ही जोर से चिला रहा था इस बात से एंजट बहुत ही डिस्टर्ब हो चुका था अगली दिन अपने इकल दीम से बारे में पात कियी की मेरी वाइब बहुत ज़्य ज़ादा ड़ग में उससे देखने के लिए मुझे जाना पड़ता है डॉग घर पर अकिला होता है इसी वज़े से बाग करता है थोड़े दिनों के लिए उसने एंजल को एड़ेस करने के लिए एंजल के लिए यह विदाउट लेक्स लाइफस्टाइल बहुत ही अलग थी उसकी तेरपी में उसे जो नischen help कर रहे ही थी उसकą नाम था सैंडरा सैंडरा हमेशा एंजल से जाधा exercise करवाने का ट्राइग कर दिया एंजल ने आज उससे कहा कि इससे जाधा अब में exercise नहीं कर सकता वह बहुत जाध ठक चुका था पर सैंडरा ने उसकी wheelchair एक दूर के कॉरे में रग दियैं क एंजल से कहा कि जा और उसके साथ कुछ गलस होता है तो उसका बदला उलेगा किसी को भी जाने नहीं दे सकता रात में एंजल और वाने जब डिनर पर बात करें थे तो वाने ने उसे कहा कि एक इंटरंशीप है जुसके करियर के लिए बहुत ही अच्छी होके और वो उसे करन आएंगे यह बात एंजल को अच्छी नहीं लगती है वो गयता है कि फिर हम दोनों जी कैसे पाएंगे मैं पैरलाइस हूँ इस वज़े से मेरा अलॉंस बहुत ही कम आता है वह वाने को इस बात के लिए स्टिकली मना कर देता है रात में एंजल को अपने पैर में बहुत ही तकलीफ होने लग गे डॉक की भी बार्किंग रूक नहीं रही थी उसने घर में पैन के लर ढोड़ने की कोशिश की पर उसे कहीं भी मिल नहीं पाते है वाने जिस जगहाँ पर हमेशा पिल्स रखती है वहाँ पर आज मुझूद नहीं थे सुबहां उने पर एंजल वाने क से बहुत ज़्यादा तंग आ गया था उसने एक मीट का पीस लिया और उसमें कुछ पींज डाल दिये अगर डॉक इसे निगल लेता है तो इसके साथ ही पींज भी उसके पेट में चली जाएगी उसकी डेथ हो जाएगी डॉक का ओनर डॉक को जब पार्क में लेकर गया त दूर से इस सीटी मार कर डॉक को अपने पास बुला लेता है और इस मीट के पीस को उसने उसे खिला दिया किसी ने भी एंजल को एक करते हो है नहीं देखा था वाने जब अपने फ्रेंड से बात कर रही थी तो एंजल उसकी सारी कनवसेशन अपने लैप्टॉप पर सुन रहा था इसमें वाने की फ्रेंड उसे बोल रही थी तुम्हें एंजल को छोड़ दिना चाहिए वो तुम्हें अपने करियर में आगे बढ़ने से रोक रहा है वाने ने भी अपने फ्रेंड से कहा कि मैंने कभी भी एंजल को लाइक नहीं किया था ये बात सुनकर एंजल को बुरा लगा वो डिसाइड करता है कि अपनी relationship में efforts डालेगा आज रात उसने वाने के लिए cook किया उसके साथ एक romantic सा dinner वो करना चाहता था उसने उसके लिए एक dress भी लाई थी जो वाने को बहनने के लिए गहता है यह सब देखकर वाने surprise थी एंजल ने वाने से कहा जो internship तुम क करना चाहती थी यह तुम्हें accept कर लेनी चाहिए अब आज से सब कुछ बदल जाएगा मैं हमारी relationship के लिए बहुत सारे efforts करूंगा एंग नई शुरुवात के लिए वो टोस्ट करता है आज रात दुनों intimate हो गया पर एंजल कुछ भी feel नहीं कर पा रहा था वाने ने भी आज डिसाइड गया था कि relationship को और एक वो चांस देगी आज रात जब एंजल शावर लेता है तो वाने अपने मोबाइल पर किसी से बात कह रही थे पर जब यह मैसेज आता तो एंजल के laptop पर notification आती है इसका आवाज वाने ने सुन लिया वो इसे चेक करने के लिए तो एंजल के एप के बारे में उसे पता चल जाता है इस बात से बहुत ही जादा गुस्सा होगे अपने सारे कपड़े उसने लिए और तुरंद यहा से चली जाती है एंजल जब शावर से बाहर आया तो आसपास वाने नहीं थी उसका सारा सामनों अपने साथ लेकर गई थी एंजल ने अच्छी तरीके से बात नहीं करता उसने अपनी थेरेपी कंटिन्यू की थी उसका मॉरल अब भी स्ट्रॉंग था कोई भी उसे पैरलाइजड आदमी की तरह ट्रीट करें यह बात उसे अच्छी नहीं लगती थी एक दिन उसने वाने का पीछा किया तो वह नोटिस करता है यह वाने रिकार्डो के साथ है रिकार्डो एंजल का ही पार्टनर था पीछा करते करते उसने देखा यह वाने और रिकार्डो यह बेबी सप्लाई के शॉप में गए हुए है एक्च्छल में वाने और रिकार्डो दोनों रिलेशन्शिप में थे अब उन्हें बेबी भी ह होने वाला था इस बात से एंजल बहुत जादा गुसा हो जाता है उसे लगता है कि रिकार्डों ने जान बुश कर वो एक्सिडेंट करवाय हुआ था उसने रिवेंज लेने की सोच ली थी वो फिर अपने फ्रेंड की मदद लेकर एक होस्पिटल में गया वहाँ पर में सिर्फ तुम्हें देखना चाता था कुटबाई कहना चाता था वाने को भी उस पर तरस आ जाता है उसके साथ चलने लगके एंजल ने कहा कि तुम्हारा कुछ सामन घर बर पड़ा हुआ है अगर तुम चाहो अभी आकर उसे लेकर जा सकती हो वाने इस बात के लिए मान नीचे है वाने का जब ध्यान नहीं था तो एंजल ने मॉर्फेन का इंजेक्शन उसे इंजेट कर दिया इस वज़े से वह बेहोश हो गई अब एंजल उसके हाथ पर बांद देता है उसके मूँपर भी उसने पट्टी लगाई हुई थी वाने की चीज़े कोई भी सुनना पाई इस वज़े से एंजल ने बहुत ही लाउड सा म्यूजिक चला हुआ था एंजल ने वाने का मोबाई लिया और रिकार्डो को मैसेज करता है इस सौरी में तुमसे ब्रेक आप कर रही हूं तुम्हारे साथ बेवी में रेस नहीं कर सकती है यह मैसेज लिखने के बाद वाने का मोबाईल एंजल पानी में फेक देता है वाने को जब होश आया तो एंजल कहता है मुझे तुम्हारे और रिकार्डो के बारे में पता है वाने ने कहा कि प्लीज मुझे यहां से जाने तो वो चिलाने लग गए तो एंजल फिर से उसके मूब और पट्टी बान दे अगली दिन एंजल का नेवर उसके पास आया वो उसे कहता है कि कल मैंने कुछ चीखे सुने मुझे लगा यह वाने तुम्हारे साथ है एंजल कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है नेवर ने बहुत ही लावड सा म्यूजिक भी सुना था इसकी भी उसने कंप्लेंड कि वो शूर भी लेते होएं एंजल आज खुश था सैंडरा ने पूचा कि आज हुआ क्या है एंजल ने कहा कि मेरी गर्ल्फरेंट प्रेग्नेंट है हमें बेबी होने वाला है सैंडरा ने कहा कि मुझे पता नहीं था कि तुम्हारी एज़ भी बहुत ही जादा हो गई है तुम्हें जा था रिकार्डो कहता है वाने और में हम दोरौ रिलेशनश्यप में थे तुम्हें बताने वाला था और जानक से वाने गाइफ हो चुकिया कि इसके बारे में तुम्हें कुछ पता है एंजल गाता है कि इस बात से वो बहुत ही जादा डिस्टब हो गई वो तडबने लग गई और यहां से बाहर जाने की कोशिश करती है एंजल इस बात को एंजॉय करता है वाने को पेन में देखना यही उसका बदला था एक रात वो वाने के साथ डिनर कर रहा था कहता है कि अगर लड़की वहां से निकलने की कोशिश कर रही थी एंजल ने उसे पकड़ लिया और उसे फिर से बेहोश कर देता है वाने की चीके सुनकर उसका नेबर डोर पर आ गया एंजल ने डोर खोला तो उसके सर पर चोट नेबर ने देखी नेबर ने खागा कि मुझे पता है कि वाने अंदर है वो अंदर जाकर देखना चाता था नेबर जब अंदर गया तो एंजल ने डारेक्ली नाइफ लेकर उसे मार डाला अब रॉल्व में थी कि नेबर का क्या किया जाए एंजल हमेशा जो भी वैल्यूबल चीज़े चुराता था तो एक गैंगस्टर को सेल करता था तो उसी ग रिकार्डो के घर पर गया और शावर में छुप जाता है रिकार्डो जब घर पर आया तो एंजल ने उसे भी बेहोश कर दिया फिर वो दारू लेता है और जबर्दिस से रिकार्डो को पिला देता है यही पिला पिला कर उसने रिकार्डो को मार दिया अब लोगों को लग तोनों बहुत ही ज़्यादा खुश थे वह इस तरीके से गायब कैसे हो सकती है रिगार्डों की डेड़ बॉड़ी मिलने के पाद इन्वेस्टिकेशन करते हुए पुलीस यहाँ पर आये हुए थे उन्होंने एंजल के यहाँ पेंड की बहुत सारी मेडिसिन विगरा देखी यही मेडिसिन वो वाने को बेहोश रखने के लिए यूज कर रहा था पर एंजल कहता है कि मुझे बहुत ही ज़्यादा लेग्स में पें होता है इसी वज़े से मैं इसे यूज करता हूँ पुलीस को भी ज़्यादा को शक नहीं होता और वहाँ से और चले गए पुलीस के जाने के बाद वाने को होश आया एंजल उसके लिए एक हेल्दी ब्रेकफास्स बनाता है कहता कि बेबी के लिए अच्छा खाना उसे मिलना चाहिए डेड ओल्ड हुमन से एंजल ने जो रिंग चुराई थी यही रिंग उसने वाने को दी और पूछा क्या तुम उससे वाने को मिल गए बड़ी चाला के से उसने इसे चुपा लिया वाने की तबियत जरा खराब थी तो उसके लिए मेडिसिन लेने के लिए रात में एंजल घर से बहार निकलता है मोके का फायदा उठाकर वाने ने चाकु निकाल लिया उसे अपने आपको फ्री कर दिया एंज पर कर स्टेर से नीचे गिरती है तो एंजल भी उसके पीछे बेचा रहा था उसे पकड़ लेता है तो वाने ने बहुत स्ट्रगल किया फाइनली अपना चाकु लेकर वह एंजल वर वार कर दिया इस वाइट में एंजल ने अपना कंट्रोल लूस किया और वह नीचे गिर वह अगर मरेगा तो वाने को भी साथ लिकर जाएगा इसी वज़े से उसे पकड़ लेता है वाने ने चाकु लेकर उसके हाथ पर हमला किया एंजल की ग्रीब छूट जाती है और उपर से नीचे गिर जाता है इसके बाद हम एंजल को हस्पिटल में देखते हैं पहले तो सि इतनी तकलीव दी थी फिर भी वो सेफ थी फाइनल यू एंजल से कहती है कि अब मैं तुम्हारा ख्याल रहूंगी इसका मतलब है हर दिन वो से बदला लेगी हर दिन उसे तड़ पाएगी वो से अपने साथ लेकर गई इसके साथ वायने का रिवेंज कंपलीट होता है और अगर आपको वीडियोज लगा तो प्लीज इससे लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा बहुत सारी मुविज लेकर आते रहता हूं तो प्लीज चैनलों को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकोन नहीं मत भूलेएगा हम फिर से मिलेंगे और एक निम्य के साथ तो तक लिए थैंक्यो और आप हमने आपका ख्याल रखिया